आप तैयार हैं? अभी तक हमने सीखा है बेसिक कुछ पॉइंट्स, जैसे इमरजेंसी के बारे में आपने अभी थोड़ा सा जान लिया है कि अलग अलग इमरजेंसीज होते हैं, आपको बचाने के लिए आगे आना है, कॉन्फिडेंस से जाना है, आपको पॉइंट्स भी लेना है, ये आपने सीखा है। तो हम आगे चलते हैं कि first aid की जो स्टार्ट होती है उसमें फर्स्ट स्टेप क्या है। प्राथमिक उपचार बोलते हैं इसको हिंदी में। प्राथमिक उपचार क्या है? तो किसी की किसी प्रशिक्षित विशेषज्ञ पहुंचने से पहले या दुर्घटना का शिकार होने या अचानक बीमार पाने बीमार पड़ने वाले व्यक्ति को तत्काल दिए जाने वाले उपचार को हम प्राथमिक उपचार बोलते हैं, राइट। तो इमीडिएटली जो भी ट्रीटमेंट है वो जो देते हैं उसके उसको हम क्या बोलते हैं? first aid, ठीक है। प्राथमिक उपचार का उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य यह है उपलब्ध साधनों से रोगी की प्राण की रक्षा करना, स्वास्थ्य लाभ में मदद करना और इसके साथ किसी की बिगड़ती स्थिति हो तो उसको रोकना और बाद में होने जाने वाले जटिलता जटिलता यानी कि कॉम्प्लिकेशंस को कम करना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और आगे जाने वाले आगे आने वाले कुछ भी प्रॉब्लम्स है उसको कम करना, ये अपना मेन first aid का मोटो है। तो ये प्राथमिक उपचार इसको बोलते हैं, first aid हम इसको बोलते हैं। तो यही बात से अपना first aid का डेफिनेशन आपको परफेक्ट होना चाहिए। तो आप कहीं भी हो, कहाँ भी हो, तो अचानक बीमार पड़ने वाले या किसी को देखते हो तो तत्काल इमीडिएटली आपको आगे आना है, क्विक डिसीजन लेना है। और प्राथमिक उद्देश्य यही है कि कुछ भी अपने पास नहीं है तो आगे आके मदद करना है। Whatever the things are available in that condition, जो चीज़ अवेलेबल रहेगी उसको यूज़ करके हम पूरा first aid कर सकते हैं। और प्राण की रक्षा जरूर करना है। और इसमें हम आज में आज के दिन में ये सीखेंगे। और कॉम्प्लिकेशंस को बढ़ाना नहीं है। कॉम्प्लिकेशंस को बढ़ाना यानी कि हमने बहुत बार ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्या होता है कई बार आपको मालूम नहीं होता और आप कैसे गलत तरीके से कुछ करते हो तो first aid में प्रॉब्लम भी क्रिएट हो सकते हैं। इसलिए आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। तो हम ये आज सीखेंगे और ये स्टेप्स भी आपके परफेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ तक आपका first aid का डेफिनेशन आपको परफेक्ट हो गया है तो आप लिख सकते हैं yes sir. Okay, thank you, thank you for this part.